pawan Singh से झगड़ा करने के बाद ही रितेश पांडे के पास ही गई थी।
हम्म।
उन पे एफआईआर हुआ। तो अगर pawan Singh पे सब कुछ था तो फिर रितेश पांडे पर कैसे हो गया? और खेसारी जी का तो जग जाहिर है, खेसारी जी का तो जग जाहिर है। मेरे सामने ये अ, रसूलपुर बाजार पे आ, आती थी खेसारी जी के साथ। शासन को दबाव डलवाया जा रहा है कि एक दिन के लिए अरेस्ट कर लिया जाए कि मेरा इज्जत रह जाए। हम उस साल का कॉल इनका मोबाइल ट्रेस निकलवाएंगे जब ये रसूलपुर में खेसारी के गांव के बाजार पर रही, रही थी कि नहीं। हम वो हर चीज देंगे जब pawan Singh का मोबाइल का जहां लोकेशन है वहीं इनका लोकेशन रहा है कि नहीं।
विजेंद्र जी बहुत बड़ा खुलासा कर रहे हैं कि akshra singh का खेसारी लाल यादव के साथ अफेयर था।
एक ही वेनेटी वैन में अक्षरा भी थी और pawan Singh भी थे और उसी में हमारा फोटो भी है, हम फोटो भी दिखा सकते हैं, वीडियो भी दिखा सकते हैं, वो सारा चीज मेरे पास प्रूफ है जो मैं कोर्ट में रखूंगा। और वहां पर सब लोग जा रहा है कि ये सिर्फ टीआरपी के लिए, सिर्फ टीआरपी के लिए, टीआरपी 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 के लिए ये काम करती हैं। डायन भी सुनिए,
ए, क्या नाम, इसका मतलब akshra singh से भी यही विजेंद्र डरते हैं।
डायन भी सात गो घर छोड़ती है, छोड़ते हैं ना।
हाँ।
तब आप रितेश पांडे पे भी केस की, आप नीलकमल सिंह पे भी केस की, आप खेसारी लाल यादव पे भी कंप्लेन की, आप
है कि अभी हमारे साथ भोजपुरी के बेहतरीन कलाकारों में से एक बीआईबी विजेंद्र जी साथ में हैं। तमाम मुद्दे पर जिस तरह से भोजपुरी में विवाद चल रहा है, खास बातचीत किया जाएगा। पहले सर स्वागत है, कैसे हैं आप?
एकदम बढ़िया है। Headline देखे वाला सभी लोग के नमस्कार।
डायरेक्ट से शुरुआत करते हैं। तमाम आप akshra singh को कैसे जानते हैं और आप पे एफआईआर हुआ है, उसका क्या हुआ?
भैया नहीं जानते हैं इनको, के है नहीं जानते,
हैं? भोजपुरी के जब से 2000 के दशक से आप काम कर रहे हैं लगातार, वीडियो डायरेक्टर, फिर ब्लॉगिंग, फिर कॉमेडियन, मतलब आपने हर किरदार किया है। भोजपुरी के दर्शकों को मनोरंजन कराते कराते थकते नहीं है, आज भी करवा रहे हैं। akshra singh को कैसे नहीं जानते हैं?
नहीं जानते हैं भैया। ये वही है क्या जो सब पर केस करती है?
आप पे भी केस किया है?
हाँ, हम पर भी हुआ है। अ, अभी तक तो मीडिया से मालूम चलता रहा, लेकिन कल एगो फोन आई रहे सवेरे सवेरे, अ, बोलने कि हम साइबर सेल से बोल रहे हैं, akshra singh को आप जानते हैं?
जी।
हम कहें नहीं जानते हैं।
हम्म।
तो उनका एड्रेस बतैले, फलाना जगह फलाना जगह, कि वो आप पर एक कंप्लेन की।
हम्म।
हम कहनी कि जांच हो- किया जाए, हम तो जानते नहीं हैं इनको। और देखिए ये कोनो नया बात तो बाना, आप ही बताइए नया बात है तो उन पे कुछ भी बोलिएगा, वही एक ऐसे कलाकार हैं जो अ, कुछ भी बोल दीजिए तुरंत आप पर एगो एफआईआर कर देते हैं। कोई ये नया चीज़ नहीं है कि बीआईबी विजेंद्र सिंह पर हुआ है, पीछे करीब सैकड़ों लोगों पे एफआईआर हुआ होगा। कुछ लोग नामियर है जिनका नाम मीडिया में आ जाता है, लेकिन बहुत सारे लड़के ऐसे हैं जिनका नाम नहीं आता है। जो हम पर एफआईआर भी हुआ है वो चौदह तारीख को ही वो एक एप्लीकेशन दी थी जिसमें वो उसमें लिखी हैं कि बीआईबी विजेंद्र सिंह वीडियो बनाकर मेरा छवि धूमिल करते हैं, जिसका मैं प्रूफ दूँगी। उसमें लिखा हुआ है, मैं आपको प्रूफ दूँगी। जब प्रूफ दूँगी लिखा है, तब तो प्रूफ मिलने के बाद एक केस बढ़ेगा।
केस आगे बढ़ेगा।
लेकिन चौदह तारीख को ही वो देती है, चौदह बारह को, और चौदह बारह को ही एफआईआर लिखा जाता है दूँगी पर। उस पर एगो सेक्शन भी लगाया जाता है, छियासठ है, जिस पे एस डी पी ओ साहब के थ्रू शो कॉज एक डाला जाता है एस एच ओ के कि ये जब सुप्रीम कोर्ट ये हटा दिया है तो इसको क्यों डाला गया है। लेकिन बिहार पुलिस सक्षम है जांच करने के लिए और ये नया चीज़ नहीं है। हम तो कहेंगे कि जितने आज तक केस हुए हैं बिहार पुलिस सारे केसों का आप स्टडी करिए।
आप कौन से केस की बात कर रहे हैं? एक तरफ बीना मानवी कहती हैं कि akshra singh सिर्फ आप पे और यूट्यूबरों पे नहीं, उससे पहले बड़े-बड़े स्टारों पे भी केस कर चुकी है, वो भी सेक्सुअल हरासमेंट का।
देखिए हाँ। वही वही कर वही कह रहे हैं कि इनका पीछे इतिहास सारा खंगाला जाए और इनके नाम से जितने केस हुए हैं सबको स्टडी किया जाए और ये सिर्फ केस करती हैं, जो लड़का आगे बढ़ता है उस पर ये केस कर देती हैं। अब बताइए आपको बड़ी फ़िल्में नहीं मिल रहा है तो हम हम क्या करें? हम पर केस कर दीजिएगा तो आपको फ़िल्म तो नहीं मिल जाएगी। आपको बड़े प्रोड्यूसर आज के डेट में नहीं बुला रहे हैं तो हमारी क्या दोष है? यूट्यूबरों की क्या दोष है? आप स्टेज शो में जाती हैं, वहाँ भगदड़ हो रहा है, जहाँ जाती हैं वहाँ मार हो जाता है, झगड़ा हो जाता है, उल्टा उन लोगों पे भी आप केस कर देती है, तो इसमें यूट्यूबरों का क्या दोष है?
माइक फेंक देती हैं। चल यूट्यूबर की बात तो ठीक है, पर अभी खबरें जैसे बाहर निकल कर आ रही है कि भोजपुरी के बड़े-बड़े स्टार पर भी इन्होंने सेक्सुअल हरासमेंट का केस किया है।
वही ना कह रहे हैं कि जैसे बीना जी गई थी मुंबई, उनको बहुत सारा बोल रही हैं कि वही बोल रही हैं कि बहुत लोग सेक्सुअल हरासमेंट का इन्होंने केस किया है।
हाँ।
तो चलिए एक पर तो हो सकता है कि आप एक के साथ रही, एक के साथ झगड़ा हुआ, एक के साथ आपने केस किया।
हाँ।
लेकिन आप देखिए, आप रितेश पांडे पे भी केस की, आप नीलकमल सिंह पे भी केस की, आप खेसारी लाल यादव पे भी कंप्लेन की, आप पवन सिंह पे भी की, आप बीआईबी विजेंद्र सिंह पे भी की, आप ऐसे बहुत सारे लोग पे की, जिसका थोड़ा सा नाम है वो मीडिया में आ गया। बहुत सारे लड़के तो शिवेश मिश्रा एक लड़का है, उस पर भी आप कर दी।
एक नाम आपसे छूट रहा है। बड़े स्टार का एक और नाम छूट रहा है।
अब देखिए वो बहुत अब वो तो बताते जाइएगा तो बड़ी इतिहास है, बहुत लंबा इतिहास है।
जी।
तो हम कहेंगे कि बिहार पुलिस से आग्रह है कि रौरा आप इनके नाम से जितने एफआईआर जिन पे जिन पे किए सबका जांच किया जाए।
अच्छा सर, आपने रितेश पांडे जी का नाम लिया, आपने खेसारी लाल यादव जी का नाम लिया, pawan Singh का इन दिनों चर्चा में बना हुआ है कि एफआईआर हुआ था, मीडिया में आके उन्होंने बोला भी था, पर खेसारी लाल यादव रितेश पांडे पे उन्होंने कौन सा केस किया था और क्यों किया था?
देखिए ये सब चीज़ तो मीडिया में नहीं बता सकते हैं, लेकिन आप आप जाइए वीडियो भी उपलब्ध है बनारस के रोड पे इनका दौड़ते हुए और जब एफआईआर हुआ था तो वो भी आपको वहाँ दिख जाएगा।
फिर भी इशारा इशारा में बता दीजिए। हाँ।
और खेसारी जी का तो जग ज़ाहिर है। खेसारी जी का तो जग ज़ाहिर है मेरे सामने ये अ, रसूलपुर बाज़ार पे आ, आती थी खेसारी जी के साथ। मेरे सामने वांगुर नगर वाले फ्लैट पे ए, के ये जब खेसारी जी रहते थे तब दोस्ती हुआ था।
ये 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 वीआईपी विजेंद्र जी बहुत बड़ा खुलासा कर रहे हैं कि akshra singh का खेसारी लाल यादव के साथ अफेयर था।
अब अफेयर था कि दोस्ती था कि क्या था लेकिन था और बहुत स्ट्रोंग था।
ये बड़ा आरोप लगा रहे हैं।
और आप आरोप नहीं सब जानता है, पूरा इंडस्ट्री जानती है, ये थोड़ी
पर वो तो इंटरव्यू में कहती हैं कि अ, 2014-15 से जब से हमने देखा है, pawan Singh को ही देखा है, pawan Singh के अलावा ना मेरा कोई
अच्छा पवन चलिए तो 2000 अ, pawan Singh के पहले खेसारी जी के साथ वो क्या खेसारी जी के साथ जब ये रहती थी, ये खेसारी जी के गांव भी गई हैं, तो क्या ये खेसारी जी के साथ बहुत सारे उस समय शो भी की हैं, फ़िल्म भी की है, तो वो उस वो क्या था?
हाँ।
हमको बताइए। हम तो वही कह रहे हैं, देखिए मीडिया में आके कुछ बोलने से होगा नहीं। जब एफआईआर हुआ है तो हम कहेंगे कि इस पर अब जांच हो, एफआईआर कोर्ट में आने दीजिए। पहले तो ऐसे ही ये उम, फर्जी एफआईआर है, क्योंकि इस पे हम ही पर नहीं हुआ है, बहुत सारे यूट्यूबर्स पे हुआ है, तो ये तो सब पे की हैं।
अच्छा, खेसारी फैंस कहीं इस बात को लेकर खुश हो जाते हैं कि अब akshra singh pawan Singh को प्रति बयानबाजी करती हैं, पर खेसारी लाल यादव को सपोर्ट करती हैं।
ये भैया ये, ये किसी को नहीं छोड़ी है। एक नया लड़का उस समय नीलकमल था, उसका कभी-कभी गाने बज जाते थे, उस पे इन्होंने जबरदस्त एफआईआर किया, वो बेचारा भागा फिर रहा था। आज देखिए आज स्टार है, है ना जी।
स्टार है, कोई शक नहीं, गाना बजता है।
आ, ये तारा उस पे क्या नाम है अपना रितेश पे की, आज देखिए कितनी फिल्में कर रहे हैं। बीआईबी विजेंद्र सिंह पे की, हमारा भी 8 लाख के आसपास फॉलोअर आके अटका हुआ था कितने दिन से, आज देखिए 1 मिलियन अब 11 लाख होने जा रहा है। तो ये जिस जो लड़का आगे बढ़ा है, जो कैसे भी हिम्मत करके अपना मेहनत करके आगे बढ़ा है, उसी से इनका लफड़ा हो जाता है। आप, आप बताइए क्यों होता है? आम्रपाली जी का झगड़ा किसी से क्यों नहीं होता है?
क्यों नहीं होता है?
रानी चटर्जी जी का क्यों नहीं होता है? काजल राघवानी का क्यों नहीं होता है? और भी बहुत सारी हमारे इंडस्ट्री में हीरोइनें हैं, रितु है, पूनम दुबे हैं, बहुत सारी हीरोइनें हैं, इत-, निधि झा हैं, इतनी हीरोइनें हैं, उनका झगड़ा क्यों नहीं होता है?
पूनम दुबे है। निधि झा है।
इन्हीं का सबसे झगड़ा क्यों होता है? आप ही बताइए, आप हमको इसका जवाब दे दीजिए।
गलतियाँ तो होंगी अ, गलतियाँ हुई हैं, ये सत्य है क्योंकि एक आदमी हमेशा ही गलत नहीं होता है। पर उन्होंने इंटरव्यू में इस बात की पुष्टि की है कि pawan Singh के बाद जब से हम उनके साथ रिलेशन में थे, उसके बाद मेरा किसी से अफेयर हम नज़र उठा के नहीं देखते थे कि ये ऐसा है, जबकि pawan Singh शक करते थे।
देखिए तो आ, एक, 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 हाँ, ये अगर इसी बात को ले लिया जाए तो एज ए प्रूफ ये जो यूट्यूब पे है, हम अपने से नहीं बोल रहे हैं, जो यूट्यूब पे है, pawan Singh से झगड़ा करने के बाद ही रितेश पांडे के पास ही गई थी।
नहीं। हुँ।
उन पे एफआईआर हुआ। तो अगर pawan Singh पे सब कुछ था तो फिर रितेश पांडे पर कैसे हो गया? आप हमको बताइए। कुछ तो हुआ होगा। उसके बाद बिग बॉस से जब ये निकली तो एक मिलिंद गाबा करके हरियाणी बहुत सुपरस्टार था।
हुँ।
उ उनके साथ भी इनका फ़ोटो बहुत सारा वायरल हुआ।
हाँ।
गाने ए, ए, सोशल मीडिया पर बहुत चर्चाएँ चला। वो कौन था? और वो उस समय का सबसे बड़ा स्टार था। वो कैसे विलुप्त हो गया? हमको बताइए कैसे विलुप्त हो गया?
मतलब akshra singh जो बात कहती हैं कि मेरा अफेयर pawan Singh के छोड़ किसी के साथ नहीं था, ये बात सरासर गलत है।
अरे ये तो मीडिया में है भैया, हम क्यों बोलेंगे किसी को? हम उनको हम हम उनको नहीं बोल रहे हैं क्योंकि वो एक और केस कर देंगी।
हुँ।
और देखिए के नहीं केस से डरते नहीं हैं, हम लोग प्रतिष्ठित हैं।
केस से डरते हैं बीआईबी विजेंद्र।
हम लोग परिवार के साथ रहते हैं, हमारे बाल बच्चे हैं, हम लोगों को एंटरटेन करते हैं, हम अपना परिवार चला रहे हैं और हम झूठ-मूठ का एक डिस्टर्ब हो जाएगा कि नहीं, बाद में तो केस में कुछ निकलेगा नहीं, लेकिन डिस्टर्ब तो हो जाएगा ना। प्रशासन डिस्टर्ब होगा, हम डिस्टर्ब होंगे, मेरा परिवार डिस्टर्ब हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा? तो ऐसे लोग से तो डरना चाहिए ना जी।
अक्षरा से ए, क्या नाम इसका मतलब akshra singh से बीआईबी विजेंद्र डरते हैं।
डायन भी सुनिए, डायन भी सात गो घर छोड़ती है, छोड़ते हैं ना, तब लोग कहता है, पुरान कहावत है कि डायन भी सात गो घर छोड़ के अपना नजर फेरती है।
हाँ।
आप बताइए बीआईबी विजेंद्र सिंह क्यों नहीं डरे? हम पत्नी के साथ रहते हैं और आज इंडस्ट्री में क्या है, जो पत्नी के साथ रहता है उस पर या तो उसको एफआईआर होता है या उसके पत्नी से तलाक दिलवाया जाता है या तो उसके पत्नी से उसके बच्चों से दूर करवाया जाता है बीच में आकर। ये इतिहास रहा है कि नहीं?
सही बात है। जी, जी, सही बात है। और देखिए सबसे बड़ा खुलासा यहाँ पर होता है बीना मानवी जी ने भी एक बात कहा था कि जब इतना ही सही थे तो 4-4 5-5 बड़े स्टारों पर सेक्सुअल हरासमेंट का केस क्यों किया गया? और आज इस बात की पुष्टि साफ तौर पे नाम लेकर बीआईबी विजेंद्र सिंह ने कह, कह दिया है कि खेसारी लाल यादव हो, रितेश पांडे हो, शिवेश मिश्रा हो या और भी तमाम इन्होंने नाम लिए हैं जिन पर केस किया गया है और कुछ ऐसे शख्स थे जिन पर सेक्सुअल हरासमेंट का केस किया गया है। सही बात है सर?
ब-, ब-, सेक्सुअल हरासमेंट, मानहानि, तो कुछ कुछ अपने से द-, दबाव दे के दफा लगवा देना, पता नहीं उनके पास क्या पावर है। हम पर कंप्लेन जहिया की, उनके सपोर्ट में एक भी इंडस्ट्री का आदमी आया? आज इतना चीज होता है, कोई भी आके बोलता है कि वो अ, अ, सही है, वो जो बोल रही है सब सही है।
सही है।
उल्टा आप रानी जी का इंटरव्यू लीजिए, वो कहते हैं कि नहीं ये गलत है। आप किसी हीरोइन को बताइए, छोड़िए हीरो को, हीरो इनके खिलाफ हो सकता है, कलाकार प्रोड्यूसर सब इनके खिलाफ हो सकता है, हीरोइन में तो कोई इनकी एक दोस्त होगी।
हम कह रहे हैं हीरोइन में कोई एक दोस्त होगी ना जी, उसको क्यों नहीं उसका इंटरव्यू ये करवा देते हैं कि नहीं जो ये बोल रही है वो सब सही है। सब लोग जा रहा है कि ये सिर्फ टीआरपी के लिए, सिर्फ टीआरपी के लिए, टीआरपी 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 के लिए ये काम करती हैं।
मतलब कि बीआईबी विजेंद्र सिंह का साफ तौर पे कहना है, जो इंटरव्यू में उन्होंने सफाई दिया है, हर एक चीज पे क्लियरनेस दे, सब झूठा है।
सब चीज झूठा है, एक एक शब्द, एक एक ये चीज झूठा है, उसमें कोई चीज, कोई चीज सत्य नहीं है, सारा चीज झूठा है।
और जरूरत पड़े तो बीआईबी विजेंद्र सिंह इसका प्रूफ भी देंगे।
अरे हम कोर्ट में देंगे ना, हम पर केस हुआ है भैया, हम पे इन्होंने तीन सौ चौवन, चार सौ निन्यानवे, पाँच सौ इन्होंने किया है। तीन सौ चौवन निकालिए क्या कौन सा केस होता है, इन्होंने हम पर किया है। हम प्रूफ देंगे ना भैया,
तो देख लीजिए अभी हम
हम प्रूफ देंगे और सारा केस का डिटेल हमने एप्लीकेशन दिया है कि अभी तक इन इन्होंने बहुत सारे लोगों पर ऐसे फर्जी मुकदमे किए हैं जिसका मेन मकसद पैसा ऐंठना हो सकता है। इसकी जांच किया जाए कि इन्होंने जितने केस किए उसका रिजल्ट क्या आया।
ये देखिए बीआईबी विजेंद्र सिंह का बड़ा खुलासा कि जितने केस हुए हैं, चाहे जब भी जरूरत पड़ेगी, जो ये बात बोलते हैं ये सबूतों के साथ बोलते हैं और इसका ये प्रमाण भी देंगे। और उससे बड़ी बात यह है कि बीआईबी विजेंद्र सिंह वो शख्स हैं जो शुरू से
मेरे पास परिणाम है, वीडियो भी है, फोटो भी है, मेरे फेसबुक आईडी पर उस दिन का पोस्ट भी है कि ज्योति के शादी के कुछ दिन बाद जब मुंबई pawan Singh आए थे उनके साथ ही आई थी और उस दिन दो फिल्मों का मुहूर्त हम लोग किए थे जिसमें ये नहीं, नाम उस समय उस डिसाइड नहीं हुआ था, जिसमें वहां पर एक फिल्म का डायरेक्टर हमारे प्रेमांशु भैया भी थे, प्रेमांशु सिंह, और उस वहां पर हमारे मनोज मतलबी जी भी थे, वहां सारे लोग थे।
प्रमाण। बात तुझे सलाम।
वो फोटो भी है, वो वीडियो भी है, सारा प्रूफ मेरे पास है। हमारे पास वो भी प्रूफ है कि हम जब प्रेम सिंह का शूटिंग करने गए थे बनारस के आगे प्रेम सिंह के गांव में, प्रोड्यूसर जो हैं, वहां पर एक ही वेनेटी वैन में अक्षरा भी थी और pawan Singh भी थे और उसी में हमारा फोटो भी है, हम फोटो भी दिखा सकते हैं, वीडियो भी दिखा सकते हैं, वो सारा चीज मेरे पास प्रूफ है जो मैं कोर्ट में रखूंगा। और वहां पर मेरे ही सामने वो pawan Singh का मोबाइल भी उनके हाथ में था, मेरे ही सामने उनका पर्स भी उनके हाथ में था, जो हम बता सकते हैं प्रेम सिंह के शूटिंग पे ये हुआ था, उसमें कल्लू भी हीरो था और akshra singh हीरोइन थी और pawan Singh हीरो थे। मेरे से कहा जा रहा है ना,
त्रिदेव की बात कर रहे हैं।
मैं हाँ मैं दिखाऊंगा, वो मेरे पास फोटो है।
मेरे ऑफिस में भी वो फोटो लगा है, देखिएगा, एक तरफ कल्लू, एक तरफ pawan Singh है, बीच में हम हैं, वो भी है मेरे पास। कैसा प्रूफ आपको चाहिए? हम, हम देंगे ना प्रूफ, सौ गो प्रूफ देंगे। हम उस साल का कॉल रिक-, ए, ए, इनका मोबाइल ट्रेस निकलवाएंगे जब ये रसूलपुर में खेसारी के गांव के बाजार पर रही, रही थी कि नहीं। हम वो हर चीज देंगे। जब pawan Singh का मोबाइल का जहां लोकेशन है वो वहीं इनका लोकेशन रहा है कि नहीं। पह-, अब वो वाली बात नहीं है, जब जांच होगी ना तो डिजिटल भी प्रूफ है। pawan Singh अगर अपने फ्लैट में है तो वहां आपका मोपा-, मोबाइल लोकेशन कैसे दिखा रहा है? आज तक जितने इन्होंने मोबाइल नंबर लिए सबके डिटेल निकलेंगे। ऐसे थोड़ी कोई छोड़ देगा आदमी, ऐसे ही थोड़े है कि किसी पर मुंह उठा के आप एफआईआर कर दीजिए और सब डर के मारे बैठ जाए। हम फाएंगे लेकिन इनसे लड़ेंगे और इनको सबक सिखाएंगे कि आगे से ये किसी पर केस नहीं करेंगी। ये बहुत कलाकारों को डरा के रखी हैं। हम कोई छिनरपन नहीं किए हैं कि घर में बैठेंगे, हम किसी का बात किए हैं, प्रूफ के साथ बोल रहे हैं कि हम डर जाएंगे, हम किसी के साथ रिलेशन में नहीं रहे हैं। 25 साल से इंडस्ट्री में है, डंके के चोट पे बोलते हैं कि एक लड़की भी खड़ा होकर बीआईबी विजेंद्र सिंह का, चाहे इंडस्ट्री का कोई कलाकार, कोई प्रोड्यूसर, कोई, कोई भी आदमी विजेंद्र सिंह का विरोध नहीं कर सकता है।
देख लीजिए, अब की बार akshra singh ने साफ तौर पे गलत आदमी से पंगा ले लिया है। ना ये pawan Singh है, ना खेसारी लाल यादव है, ना ये रितेश पांडे, ना ये रवि किशन है।
हम कह रहे हैं हम भागेंगे नहीं, हम तो कह रहे हैं आप आइए थाने में, हम आ रहे हैं, अभी कहिए ना, अभी आ जा रहे हैं, दम है तो आओ ना।
जी।
आप जब पीठ पीछे जाके प्रशासन पर दबाव डलवा रही हैं कि एक दिन के लिए अरेस्ट कर लिया जाए, आपको पता है प्रशासन को य-, दबाव डल-, डलवाया जा रहा है कि एक दिन के लिए अरेस्ट कर लिया जाए कि मेरा इज्जत रह जाए। प्रशासन जान चुका है कि आपका सब चीज फर्जी है और आपके प्रशासन भी यूट्यूब देख रहा है, फेसबुक देख रहा है, न्यूज देख रहा है। ये नहीं है कि वो चुपचाप बैठा है। ऐसा मत करिए कि आगे चल के आप पर सही में कोई कांड हो और आपका एप्लीकेशन न लिया जाए। ऐसे उ- वह वाला हो जाई कि शेर आइल शेर आइल रोज चिल्लात रहे, जहिया ओरिजिनल शेर आइल तो केहू ना आइल। तो ऐसा मैडम ना हो जाए कि जब ओरिजिनल कहियो फांसी है और आपके साथ कोई खड़ा ना हो।
सही बात।
सबसे पंगा मत लीजिए, सही है तो सही है, गलत है तो गलत, ये बोलिए। आ-, आप हम पर कम, हम तो कहेंगे कि और आप दफा लगाइए ना। हम आज भी पटना में बैठे हैं, आप कहिए। अभी म-, आप महिला आयोग में, अ, केस दी थी, महिला आयोग का वो केसे नहीं था, चल गया साइबर सेल में। आइए साइबर सेल में कल हम आते हैं, लाइए मेरे खिलाफ प्रूफ, हम एक हजार प्रूफ आपके सामने खड़ा कर देते हैं।
सही बात है। तो देख लीजिए अब की बार akshra singh ने गलत आदमी से पंगा ले लिया है। ना ये खेसारी लाल यादव है, ना ही pawan Singh है, ना ये दबे हैं, ना ये दबेंगे। जरूरत पड़ी तो प्रमाण भी देंगे और आपको आईना भी दिखाएंगे और हो सके अगर आप गलत साबित होती हैं तो आपको हवालात का अंदर भी जाना पड़ेगा। वैसे लगातार हमारे साथ बने रहिए तमाम भोजपुरी के अपडेट जानने के लिए। मैं था आप सभी का भाई तेजा और आप सभी देख रहे थे Headline Bharat. जय हिंद, जय बिहार, जय भोजपुरी।